मेष लग्न और मीन राशि दोनों मिलकर आपके जीवन पर कैसा प्रभाव डालेंगी, क्या उतार चढ़ाव दिखाएंगी, क्या ज़िंदगी में रोकेंगी और क्या ज़िंदगी में दे देंगी, आज इसके बारे में विस्तृत जानकारी लेते हैं। मैं Astrologer Shailesh Jain आप सबका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। जिनकी जन्मपत्री में ये योग है, यानी जन्मपत्री में नंबर वन उस बॉक्स में लिखा है तो आप मेष लगन के हैं, चंद्रमा नंबर बारह में लिखा है तो आप मीन राशि के हैं। फिर भी अपनी सही जन्म राशि और सही जन्म जानने के लिए आप मेरी ये दोनों वीडियो देख सकते हैं। कुछ ही मिनटों में क्लियर हो जाएगा ये कन्फ्यूज़न कि सही जन्म राशि आपकी और सही जन्म लगन क्या है। खैर, आज उनकी बात करते हैं जिनकी कुंडली में ये योग है। आप कहीं ना कहीं एक ऐसे व्यक्ति हैं जो बार बार अपने जोश को खुद ही छोड़ देते हैं। कहने का मतलब आप सही दिशा ईश्वर ने आपको दी है, आप बार बार अपने मार्ग को मत बदलिए। आपकी ज़िंदगी में परिवर्तनशीलता ज़्यादा नहीं है, इसलिए बार बार कामों को बदलना, ज़िंदगी में जगहों को बदलना, एक जगह से दूसरी जगह बार बार शिफ्ट करना आपके लिए फ़ायदेमंद चीज़ नहीं है। या तो ऐसा कीजिए, सीधा अपनी परंपरा से उठ के विदेश चले जाइए। जी हाँ, आप विदेश जाने का योग आपकी कुंडली में है, बहुत अच्छा है, पर बार बार एक ही जगह पर बदलाव ठीक नहीं है, इसलिए एक बार विदेश चले जाओ, वहाँ ठहराव आ जाएगा, बहुत अच्छा योग है। ऐसे लोगों की कुंडली के अंदर मैं एक बात सलाह ज़रूर देता हूँ कि आप अपनी प्रॉपर्टी इत्मीनान से बनाइएगा, जल्दबाजी मत कीजिए। क्यों? क्योंकि आपने जहाँ मकान बना लिया फिर आप वहाँ से चले जाएंगे तो अपने मकान को किराए पे चढ़ाओगे और ख़ुद किराए के मकान में जाके रहोगे, तो ये क्या बात हुई। तो इसीलिए मेष लगन और मीन राशि वाले थोड़ा इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि आप मेष और मीन दोनों से मिलकर बने हैं। ध्यान रखिएगा, सिर्फ ना तो मीन राशि आप पर प्रभाव डाल रही है ना सिर्फ मेष, इसलिए दोनों आपके जीवन पर प्रभाव डाल रहे हैं। आपको एक बात खास बताता हूँ कि आप कहीं ना कहीं एक ऐसे व्यक्ति हैं जो रोग, दुर्घटना और कर्जा इनसे फ़ायदा उठाते हैं। जी हाँ, कहने का मतलब आपके करियर का चयन इनसे जुड़ गया। तो हो सकता है आप मेडिकल साइंस में हो, हो सकता है आप केमिस्ट हो, हो सकता है आप दवाइयों का व्यापार कर रहे हो, हो सकता है आप इंश्योरेंस कंपनी में हो या इंश्योरेंस से रिलेटेड कार्य कर रहे हो, और उसमें आपके करियर बहुत अच्छा ग्रो भी करेगा, क्योंकि लॉसेज से ही दुनिया के आपका मुनाफा होगा। इसमें गलत बात नहीं है। इंश्योरेंस कंपनी, अब मान लीजिए लॉसेज मुनाफा, इसमें कुछ गलत ऐसा सोचने वाली बात नहीं है, काम हमारा ऐसा है। तो इसीलिए मेष लगन और मीन राशि वालों को कहीं ना कहीं ऐसे करियर का चुनाव अच्छा रहता है। सिर्फ मीन वालों की बात नहीं कर रहा, ये खास ध्यान रखना। मेष लगन और मीन राशि के साथ एक और बात आती है, वो ये आती है कि अगर इनके संतान पक्ष की हम बात करें, बच्चों की हम बात करें जिन पर इन दोनों का प्रभाव है, आपके बच्चों का आपके जीवन में सहयोग कम हो जाता है या फिर आप उन्हें सहयोग कम दे पाते हैं। ये योग है आपकी कुंडली में, इसलिए ऐसा है। हाँ, अगर कोई और शुभ ग्रह आ जाए ना ज़िंदगी में, जन्मपत्री में, तो उसका प्रभाव अलग हो सकता है, क्योंकि यहाँ सिर्फ मैं लगन और राशि मिक्स करके बता रहा हूँ।
मेष लगन और मीन राशि के प्रभाव के कारण आपको कहीं ना कहीं दूसरी परंपराओं में तो तरक्की मिलेगी मिलेगी, लेकिन आप अपनी परंपराओं में भी बहुत तरक्की कर सकते हैं। कहने का मतलब आप कहीं ना कहीं अपने बुज़ुर्गों के सहयोग में हमेशा रहते हैं, चाहे आप कहीं भी चले जाएं, बड़े बुज़ुर्गों का हाथ आपके सर पर हमेशा रहता है। लेकिन आपके अंदर एक कमी है। कमी शब्द इसलिए लगा रहा हूँ वो ये कि आप कभी-कभी दूसरों की नहीं सुनते और ख़ासकर अपनों की नहीं सुनते। इस विषय पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। सिर्फ अपनी ही नज़रों से दुनिया को देखें और दुनिया वैसी ही हो, ज़रूरी नहीं है। ये बात कुछ इस कॉम्बिनेशन के कारण आती है क्योंकि आप पर मेष और मीन दोनों का प्रभाव है। जोश की इच्छा शक्ति की आप में कमी नहीं है, बहुत अच्छी है। आप अपनी इच्छा शक्ति से ज़िंदगी में बहुत आगे जा सकते हैं, बहुत अच्छा व्यापार बना सकते हैं, बहुत अच्छा करियर बना सकते हैं, लेकिन कभी-कभी गलत आदमी की सलाह आपको गलत दिशा दे देती है। मेष और मीन के कारण एक प्रभाव और रहता है आपके अंदर कि आप बीच रास्ते में ही अपना काम छोड़ देते हैं, आप ट्रैक बदल जाते हैं। जैसे मैंने शुरुआत में भी बोला कि बदलाव बदलाव आपके लिए नहीं है, सोच के चलिए, अपने काम को कंप्लीट कीजिए। आप देखें तो सही आपको उसका रिजल्ट मिलेगा। आप बीच में डिसाइड मत कीजिए कि आपको उसका रिजल्ट नहीं मिलेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इन दोनों का ही आपकी जन्मपत्री में प्रभाव होने के कारण कुछ बातें ऐसी होती हैं जो बड़ी अनएक्सपेक्टेड होती हैं। आपको अनएक्सपेक्टेड बेनिफिट भी होते हैं तो अनएक्सपेक्टेड लॉस भी होते हैं। इसलिए संचय करना, सेविंग्स करना बहुत ज़रूरी है। आप बैंक में फिक्स डिपॉजिट्स रखें, ज़्यादा अच्छा है। देखो सेविंग्स तो तुरंत गायब हो जाती है, पर बड़े मैजिक है ना, सेविंग्स के बजाय फिक्स डिपॉजिट रखते हो तो वो फिक्स डिपॉजिट टूटता नहीं है। इसीलिए पैसे को किसी ना किसी वे में ऐसी जगह इन्वेस्ट कीजिए तो आप तुरंत कैश में कन्वर्ट ना कर पाओ, ये बहुत बेहतरीन है। स्त्रियों का सम्मान आपकी कुंडली के अंदर बहुत ज़रूरी है, इवन वो एक उपाय है। मुझे पता है आप अपमान नहीं करते हैं, पर अनजाने में भी स्त्रियों का अपमान मत कीजिए, क्योंकि मेष लगन और मीन राशि का ये इफेक्ट होता है आपकी कुंडली के अंदर कि आप जितना स्त्रियों का मान सम्मान करेंगे, आपको कोई पसंद नहीं भी है ना, कंपटीशन में भी है, तो भी उसके बारे में बुराइयां मत कीजिए, अच्छा रहेगा। एक और बात बताता हूँ, आप जो बोलते हैं ना वो बातें हो जाती हैं। ईश्वर ने कमाल की इंट्यूशन दी है। आप वो व्यक्ति हैं जिसको बहुत पहले से कुछ बातों का आभास होता है। कुछ लोगों को आपने सुना होगा ना, आप उन्हीं में से ऐसे व्यक्ति हैं जिसको पहले से आभास हो जाएगा, कुछ महसूस होने लगेगा और सच में वो सारी बातें हो जाएंगी। इसीलिए अपने मुंह से किसी की भी बुराई मत कीजिए। ये मैं फिलोसॉफिकल नहीं कह रहा, ये आपके उपाय हैं। आप बुराई करेंगे, सामने वाले की ज़िंदगी में वो घटना घट जाएगी। भगवान नहीं है आप, मैं मान रहा हूँ, पर आपकी कुंडली में कुछ योग है ऐसा जिसके मुंह पे सरस्वती बैठी है, आप वो हैं। तो थोड़ा सा मेष लगन और मीन राशि वाले इस बात का ध्यान रखें। अब देखो ना, वो सरस्वती जब ज़बान में बैठी है तो कभी-कभी आपको भी तो हानि कर जाएगी। तो कोशिश कीजिए पॉजिटिव बोलने की, क्योंकि आपकी कुंडली में पॉजिटिविटी है।
बस आपको उसका इस्तेमाल करना है। इन दोनों चीज़ों का आप पर प्रभाव होने के कारण कभी-कभी आप अपनी किस्मत से मात खा जाते हो। जी हाँ, बदकिस्मत बोलना तो अच्छा नहीं होगा, पर सच्चाई है पूरी तरह से किसी खुशी को भोग भी नहीं पाते, उससे पहले ही दुख सामने आके खड़ा हो जाता है। तो इसीलिए इस योग के कारण आप थोड़ा सा इस बात को सेफ साइड रहिए कि अपने आप को डिप्रेस मत होने दीजिए, क्योंकि एक और अच्छी बात है, दुख सामने आया है तो अगले पल को योग आएगा जिससे सुख और खुशी फिर से आएगी। ये मैं आपको मोटिवेट नहीं कर रहा, ये मैं आपकी कुंडली का योग आपको बता रहा हूँ। तो इसीलिए कभी कोई एक प्यारी सी चीज़ पर कुछ हिट हो जाए, कोई थोड़ी सी उसके साथ घटना घटित हो जाए तो चिंता मत कीजिए, ये आपका योग है, उसे एक्सेप्ट करने की कोशिश कीजिए। अगर आप अपने शरीर पर खास ध्यान देंगे तो देखिए आपको अपने घुटनों और टखनों पर यानी पैरों पर खास ध्यान देना है। उन पर चोट, उनसे संबंधित बीमारियां जो रीढ़ की हड्डी से जुड़ी हुई हैं, वो प्रभाव होने का बहुत ज़्यादा इफेक्ट रहता है। एक बात और कहूँगा आपसे, कहीं ना कहीं वो ये कि आप लोग जल या जल से संबंधित चीज़ों से थोड़ा सा इस तरह से सावधान रहें, क्योंकि आपको पसंद बहुत है इन सब चीज़ों का कार्य करना, पर थोड़ा सावधान रहिए, आपको कहीं ना कहीं नुकसान ना दे जाएं। पर इसमें एक बड़ी मज़े की बात है, एक्वेरियम, मछली का व्यापार आपको बहुत बेनिफिट देने वाला है। आपको आपको जल से संबंधित, यहाँ जल नहीं मछली का व्यापार हो रहा है। तो एक एग्जाम्पल दिया है, वैसे तो बहुत सी बातें हैं, वो मैं आपको और वीडियोज़ में बताऊंगा करियर से संबंधित। अगर आप मेष और मीन के बारे में और डिटेल जानना चाहते हैं तो ये दोनों वीडियोस देख लीजिए, साथ में और भी राशियों की वीडियो देख सकते हैं जिसका लिंक आपको प्लेलिस्ट के साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you so much.